जिनपिंग ने क्या बाइडेन से बदला लेने के लिए ये सब कुछ किया है? जानेंगे किस तरीके से चाइना के विदेश मंत्री ने मुस्लिम देशों को न्योता दिया और इस मीटिंग में क्या हुआ है और इसका असर इजराइल हमास जंग पर क्या पड़ने वाला है। जानेंगे चाइना के अंदर मुस्लिम देशों के साथ मीटिंग चली है चाइना की, 20 मुस्लिम देश यहाँ पर थे और इसका क्या असर होने वाला है, भारत पर भी इसका क्या असर होने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, galaxyleader जहाज मामले में अब जापान की एंट्री हुई। ईरान ने किया इनकार तो जापान ने सीधे बात करना शुरू कर दिया है। जानेंगे जापान ने आक्रामक रूप क्यों अपना लिया है और भारत के लिए सबसे बड़ा अलर्ट क्यों जारी हो गया है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये महज संजोग तो नहीं है कि बाइडेन ने जिनपिंग को तानाशाह कह दिया मीटिंग के बाद, और चाइना जब वहां से वापस आ गया तो चाइना शांति से बैठ जाए ऐसा हो नहीं सकता है, और ऐसा हुआ भी नहीं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने खास तौर पर न्योता भेजा। सोमवार को अरब और मुस्लिम देशों के साथ एक बैठक का आयोजन किया। इस आयोजन में क्या चाइना ने सऊदी से पंगा ले लिया है? जानेंगे ऐसी बातें क्यों कही जा रही है। दरअसल चीनी विदेश मंत्री ने सोमवार को राजधानी बीजिंग में सऊदी अरब, जॉर्डन, मिस्र, फिलिस्तीनी राष्ट्रीय प्राधिकरण, इंडोनेशिया के समकक्षों के साथ साथ इस्लामिक सहयोग संगठन यानी कि ओआईसी, इनसे मुलाकात, इनके प्रमुख लोगों से मुलाकात हुई। और इस मीटिंग का रिजल्ट क्या हुआ तो आपको बता दें, इस मीटिंग में चाइना ने यही कहा कि जितने भी आप बैठे हुए हो यहाँ टेबल पर मुस्लिम देश, वो सारे मेरे मित्र हो और मेरे भाई हो। जिस दिन इसने भाई कह दिया समझ लो उस दिन नंबर लग गया। क्यों? क्योंकि पहले चीनी हिंदी भाई भाई का नारा आया था, उसके बाद रिजल्ट मिल गया, और फिर चाइना पाकिस्तान भाई भाई का नारा आया, पाकिस्तान को रिजल्ट मिल गया। तो अब मुस्लिम देशों को भी इसने यही कहा है कि हम भाई भाई हैं और आपका दुख हमारा दुख है। हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी इजराइल हमास की जो ये जंग है, ये जंग खत्म हो जाए और शांति स्थापित हो जाए। अब यहाँ पर बैठे हुए जो भी लोग थे, 20 देश आए हुए थे और इन 20 देशों ने कहा कि हाँ जी भाई, गाजा में जल्दी से जल्दी शांति हो जाए, इसके लिए मिलकर काम करना चाहिए। खुद सऊदी अरब के जो विदेश मंत्री हैं, उन्होंने भी कहा कि गाजा में जल्दी से जल्दी शांति स्थापित करने के लिए हमें काम करना चाहिए, हमें दबाव बनाना चाहिए। अब इसके बाद यहाँ से कहा जा रहा है कि कुछ सऊदी अरब और कुछ मुस्लिम देशों के नेता मिल रहे हैं यूएनएससी के परमानेंट मेंबर से, और यूएनएससी के जो परमानेंट मेंबर हैं उनके ऊपर दबाव बनाया जाएगा कि आप इजराइल को बोलो ये लड़ाई को रोके, इस लड़ाई को और ज़्यादा आगे न बढ़ाए। आपको बता दें, जब शुरुआती दौर शुरू हुआ था ना, तब भी यही कहा गया था कि चाइना ने यहाँ पर अपने जहाज़ों को भेज दिया है, अपने युद्धपोतों को अरब देशों के आसपास भेज दिया है, ये दिखलाने के लिए कि हम अरब देशों के साथ खड़े हैं। तो वहीं चाइना के विदेश मंत्री भी भागे भागे कई अरब देशों का इन्होंने दौरा किया। लेकिन बाद में जब सऊदी अरब के मंत्री अमेरिका गए और अमेरिका से आने के बाद जो ओआईसी की बैठक हुई, उस ओआईसी की बैठक में सब कुछ पलटता हुआ नजर आया। पर अब भी चीन यहाँ चाहता है कि उसकी प्रमुख भूमिका हो जाए। वो यहाँ पर गाजा युद्ध का लाभ उठाने की कोशिश कर रहा है। पर आपको बता दें, यहाँ चाइना के लिए मुश्किलें एक नहीं है, बल्कि मुश्किलें कई है। गाजा पट्टी में चल रहे संघर्ष को लेकर अगर चीन कोई शांति समझौता लाकर दिखाता भी है तो फिलहाल के लिए इजराइल इसे मानेगा नहीं। आपको बता दें, ये सारी जो चीजें हो रही है ना, जब तक एक एग्रीमेंट साइन होगा और जब तक चीजें साफ होगी तब तक आप समझ लीजिए इजराइल हमास का जंग बहुत दूर तक हो चुका होगा। ये पूरी बैठक बुलाई गई चाइना के द्वारा और इसकी काफी समय से कोशिश की जा रही थी। चाइना के खास दूत लगभग हर जगह पे पहुंच गए थे। दस दिनों का इन्होंने दौरा किया था, मिस्र, कतर, यूएई, सऊदी अरब और जॉर्डन का। अब देखना होगा आगे कैसा प्रेशर बनता है, क्या दबाव के बाद इजराइल को रोका जा सकता है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं भारत को लेकर भी एक बड़ा अलर्ट आ रहा है और भारत को कहा जा रहा है एक्सपर्ट के द्वारा कि आप यहाँ पर चेत जाओ और हिसाब से काम करो। क्यों? स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, ईरान का क्या कहना है। ईरान का कहना है कि जो galaxyleader का अपहरण हुआ है, इस अपहरण में हमारा कोई हाथ नहीं है। अब जैसे ही कहा जा रहा है कि हमारा कोई हाथ नहीं है, वैसे ही जापान यहाँ पर डायरेक्ट हूती विद्रोहियों से बात कर रहा है। अब आपके मन में ख्याल आएगा, हूती विद्रोहियों से जापान क्यों बात कर रहा है? क्योंकि जापान ने इस पूरे शिप को लीज पर लेकर रखा हुआ है। जिस इजराइल के नाम पर इस जहाज का अपहरण हुआ है, उसके अरबपति का एक छोटा सा हिस्सेदारी है इसमें, कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी हिस्सेदारी हो। स्क्रीन पर एक कटिंग देखिए, इस वक्त जापान में उथल-पुथल मचा हुआ है। जापान के मिनिस्टर, जापान की एजेंसियां, ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री फॉरेन मिनिस्ट्री ये सारे इंफॉर्मेशन निकाल रहे हैं कि आखिर क्या चल रहा है और कैसे हम इस कार्गो शिप को जल्दी से जल्दी छुड़वा सकते हैं। इसी बीच जब ईरान से कहा गया तो ईरान ने कहा कि जी नहीं, लाल सागर में ये यमन के पोर्ट की तरफ ले गए हैं हूती विद्रोही, इस अपहरण में हमारा कोई हाथ नहीं है, कहीं से कुछ भी नहीं है। अब बौखलाए जापान ने सबसे पहले तो इस बात को कहा है कि ये जो हुआ है ये गलत है। वहीं दूसरी तरफ जापान अन्य देशों के साथ भी कह रहा है कि आप यहाँ पर जल्दी से जल्दी कार्रवाई कीजिए। आपको बता दें, अब बड़े एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं कि भारत, जापान और दक्षिण कोरिया को इस जगह पर एक समुद्री निगरानी फोर्स बनाना होगा और अपनी सेना यहाँ उतारनी होगी। क्यों उतारनी होगी तो आपको बता दें, इसलिए उतारनी होगी कि इस अपहरण ने एक खतरे की घंटी बजा दी है। भारत पश्चिम एशिया पर ऊर्जा के लिए बुरी तरीके से निर्भर है और भारत की अर्थव्यवस्था को अगर विकसित बनाना है तो उसे खाड़ी देशों से बिना किसी रुकावट के तेल और गैस की आपूर्ति आनी चाहिए। साल 2018 में भारत, जापान और दक्षिण कोरिया समेत एशियाई देशों का छिहत्तर प्रतिशत कच्चा तेल स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज से आया था, जो ईरान और ओमान के बीच में है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मैप में। Ukraine युद्ध शुरू होने के बाद दक्षिण कोरिया, जापान और भारत, इनकी निर्भरता खाड़ी देशों पर और बढ़ गई है। अब यहाँ पर रूस के तेल पर प्रतिबंध लग गया तो इन देशों से ही तेल लेना शुरू हुआ है और इन देशों पर अगर इस तरीके से हूती विद्रोही मनमाना करेंगे तो भारत, जापान, दक्षिण कोरिया को इस इलाके में अपनी सेना उतारने की जरूरत पड़ेगी, वरना यहाँ से व्यापार करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।